चलो ध्यान दो इधर। पिछले क्लास में हम लोग देखे थे कि कोई भी इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन ले भी सकता है और इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है। इस हिसाब से उसका ऑक्सीकरण भी हो सकता है और अवकरण भी हो सकता है। किसी इलेक्ट्रोड का ऑक्सीकरण होगा या अवकरण होगा, यह इस बात पर निर्भर करता है कि सामने में इलेक्ट्रोड कैसा लगा हुआ है। यानी एक ही इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है और एक ही इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रॉन ले भी सकता है। लेकिन किसी खास इलेक्ट्रोड का जो अपना पोटेंशियल है वो कैसा है, इलेक्ट्रॉन देने वाला या इलेक्ट्रॉन लेने वाला। जैसे जिंक हमेशा इलेक्ट्रॉन देता है, कॉपर हमेशा इलेक्ट्रॉन लेता है। तो जिंक का टेंडेंसी हमेशा इलेक्ट्रॉन देने का होता है, कॉपर का टेंडेंसी हमेशा इलेक्ट्रॉन लेने का होता है। तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि मान लीजिए कि हम ये जिंक इलेक्ट्रोड बना दिए, जिंक इलेक्ट्रोड बनाए हैं तो इसमें हम वाटर ले लेंगे और जेड एन प्लस प्लस का आयन यानी जेड एन एस ओ फोर ले लेंगे। और ये रॉड किस चीज़ का है? ये जेड एन रॉड है। चलो इधर देखो, सुनिए, तो इसका ऑक्सीकरण भी हो सकता है और अवकरण भी। अब बताइए, इसका तो हमेशा होता है ऑक्सीकरण ना, लेकिन ये अवकरण भी कर सकता है, वो सिचुएशन पर डिपेंड करता है। तो मान लीजिए इसके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का वैल्यू हमको आया plus zero point seven six volt. तो इसी के रिडक्शन पोटेंशियल को ना हम लोग, यदि एक वैल्यू आपको मिल जाएगा ना कि किसी इलेक्ट्रोड का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना है, कल बोले थे ना कि ऑक्सीकरण अर्ध अभिक्रिया के कारण जो विभव उत्पन्न होता है उसे हम ऑक्सीकरण विभव कहते हैं, और अवकरण अर्ध अभिक्रिया के कारण जो विभव उत्पन्न होता है उसे हम अवकरण विभव कहते हैं। तो किसी इलेक्ट्रोड का ऑक्सीकरण विभव भी निकाला जा सकता है, अवकरण विभव भी निकाला जा सकता है, चाहे वह कुछ भी करता हो, इलेक्ट्रॉन देता हो या इलेक्ट्रॉन लेता हो। तो हम कैसे ज्ञात करेंगे ऑक्सीकरण विभव और अवकरण विभव, इसी बात को हम बता रहे हैं। आपको दो में से कोई एक, खिड़की खोल दीजिए, दो में से कोई एक वैल्यू पता चल जाए। मान लीजिए कि आपको ऑक्सीकरण विभव पता चल गया जिंक का, ये 0.76 वोल्ट है, तो आपको रिडक्शन पोटेंशियल भी पता चल गया। बस आपको कुछ नहीं करना है, साइन को चेंज कर देना है और ये हो जाएगा minus zero point seven six volt.
यानी हम कह सकते हैं कि किसी अर्ध सेल का या किसी इलेक्ट्रोड का ऑक्सीकरण विभव और अवकरण विभव का मान आपस में समान होता है, परंतु चिन्ह उल्टा होता है। और अभी से ये बात दिमाग में सेट कर लीजिए, किसी एक इलेक्ट्रोड के लिए यदि आपको ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का मान पता चल गया है तो उसका आपको रिडक्शन पोटेंशियल भी पता चल गया है, बस साइन को पलट देना है, प्लस है तो माइनस कर देना है, माइनस है तो प्लस कर देना है। जैसे जिंक का, जिंक का स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है 0.76 वोल्ट, तो इसी का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल क्या हो जाएगा, माइनस zero point seven six volt. तो एक्चुअल में हम ये कहने चा-, कहना चाह रहे हैं या लिखेंगे भी बाद में कि किसी अर्ध सेल का या किसी इलेक्ट्रोड का ऑक्सीकरण विभव और अवकरण विभव दोनों का मान आपस में आंकिक रूप से बराबर होता है, परंतु चिन्ह उल्टा होता है। नीचे एरो दीजिए और लिखिए। अच्छा सुनिए, एक बात, एक बात और सुनिए, हम सिर्फ यहाँ पर जिंक की बात कर रहे हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि ये इलेक्ट्रॉन दिया और कॉपर ले लिया, कॉपर के लिए ये बात नहीं लिखे हैं, हम जिंक के ही इलेक्ट्रॉन देने की भी बात कर रहे हैं और जिंक के ही इलेक्ट्रॉन लेने की बात कर रहे हैं। देने के केस में ऑक्सीकरण विभव, लेने के केस में अवकरण विभव। इसका ऑक्सीकरण विभव यदि plus zero point seven six है तो इसी का लेने का विभव माइनस हो जाएगा, सीधे उल्टा हो जाएगा और प्लस से माइनस आके ये minus zero point seven six volt हो जाएगा। लिखिए, लिखेंगे किसी इलेक्ट्रोड या अर्ध सेल, इलेक्ट्रोड हमेशा अर्ध सेल होता है, ये बात आपको पता है, इलेक्ट्रोड हमेशा अर्ध सेल होता है, क्योंकि इलेक्ट्रोड का मतलब जिंक इलेक्ट्रोड या कॉपर इलेक्ट्रोड, तो वो अधूरा बात हुआ ना, पूरा तो तब होगा जब जिंक इलेक्ट्रोड और कॉपर इलेक्ट्रोड दोनों को आपस में हम जोड़ दें। लिखिए, किसी इलेक्ट्रोड या अर्ध सेल, किसी इलेक्ट्रोड या अर्ध सेल के ऑक्सीकरण विभव, के ऑक्सीकरण विभव तथा अवकरण विभव तथा अवकरण विभव का मान, का मान आंकिक रूप से बराबर होता है, का मान आंकिक रूप से बराबर होता है, परंतु, परंतु चिन्ह उल्टा होता है, परंतु चिन्ह उल्टा होता है।
आंकिक रूप से बराबर होता है परंतु चिन्ह उल्टा होता है। जैसे जैसे फोटो के साथ उतार लीजिए, जैसे इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, जिंक का ऑक्सीकरण विभव यदि zero point plus zero point seven six volt होता है तो इसी जिंक का अवकरण विभव minus zero point seven six volt होगा। क्या कोई दिक्कत है इसमें? उतारिए। अच्छा ये बताइए ऑक्सीकरण विभव कब पैदा होगा? जब इलेक्ट्रॉन देगा, जब ऑक्सीकरण की घटना होगी। और अवकरण विभव कब पैदा होगा? जब इलेक्ट्रॉन लेगा, जब गेन होगा इलेक्ट्रॉन, जब अवकरण होगा तब अवकरण विभव पैदा होगा। और किसी इलेक्ट्रोड के लिए दोनों में से कोई भी काम हो सकता है, इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है, इलेक्ट्रॉन ले भी सकता है, लेकिन अपनी टेंडेंसी कोई एक ही होती है, या तो इलेक्ट्रॉन देने की या फिर इलेक्ट्रॉन लेने की। जैसे कि इलेक्ट्रोड विभव में कल बताए थे, किसी से हम जोड़े भी नहीं, कल कॉपर को हम जोड़े नहीं थे, उसका टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन लेने का होता है। जिंक को कल हम जोड़े नहीं थे और आप देखे थे कि उसका टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन देने का हुआ था। तो नेचुरली अपने स्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है ये बात कि कौन इलेक्ट्रॉन देगा कौन इलेक्ट्रॉन लेगा, और इस बात को हम पोटेंशियल के वैल्यू से आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, जो हम आगे पढ़ेंगे। हो गया? सुनिए, जो इलेक्ट्रॉन देगा उसके लिए ऑक्सीकरण विभव और जो इलेक्ट्रॉन लेगा उसके लिए, हम किसी एक की बात करें कि जो सिर्फ इलेक्ट्रॉन दे रहा है उसके लिए विभव कैसा उत्पन्न होगा? ऑक्सीकरण विभव। लेकिन हम उसके लिए रिडक्शन पोटेंशियल भी लिख सकते हैं, बस साइन को क्या करना है, पलट देना है। अब देखिए इसी बात पर एक इंपॉर्टेंट बात हम आपको बता रहे हैं। जिंक का ऑक्सीकरण विभव होता है plus zero point seven six volt, ठीक है, और इसका जो अवकरण विभव होता है वह होता है minus zero point seven six volt, ये होता है। इसी जगह पर यदि तुम कॉपर ले लो तो कॉपर का होता है रिडक्शन पोटेंशियल, ये होता है plus zero point three four volt, तो इसका अवकरण विभव कितना होगा? Minus zero point three four volt. क्या कोई दिक्कत है इसमें? तो हम किसी एक इलेक्ट्रोड के लिए दोनों विभव लिख सकते हैं। अब एक नया बात सुनिए, Chemistry में बुक या जो आपको क्वेश्चन का सोर्स मिलेगा उसमें सभी इलेक्ट्रोड के सिर्फ अवकरण विभव की चर्चा होगी, सिर्फ अवकरण विभव की चर्चा होगी। हाँ, साइन प्लस रहेगा और माइनस रहेगा। तो आप ये बताइए कि यदि सबका अवकरण विभव का ही चर्चा हो तो अवकरण विभव का मतलब जनरली होता है इलेक्ट्रॉन लेने वाला प्रॉपर्टी, लेने वाला गुण। तो जिंक का यदि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन देने वाला प्रॉपर्टी रखता है, लेकिन रिडक्शन पोटेंशियल यदि निगेटिव है तो इसका देखो रिडक्शन पोटेंशियल निगेटिव है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन देने वाला प्रॉपर्टी रखता है। अब देखिएगा ध्यान से, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव तो इलेक्ट्रॉन देने वाला गुण, रिडक्शन पोटेंशियल निगेटिव तो भी इलेक्ट्रॉन देने वाला गुण, क्योंकि जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव होगा निश्चित है उसका रिडक्शन पोटेंशियल निगेटिव होगा। कॉपर का रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव है 0.34, यानी ये किस केस में पॉजिटिव है, ये क्या चाहेगा, ये ये इलेक्ट्रॉन लेने का टेंडेंसी रखता है। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल इसका निगेटिव है, पॉजिटिव है यदि रिडक्शन पोटेंशियल तो निश्चित है उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निगेटिव होगा, यानी इसका भी मतलब है कि वह इलेक्ट्रॉन लेने की प्रवृत्ति रखता है। तो एक बात सेट कीजिए दिमाग में, ये बात हम बार बार अब नहीं बोलेंगे। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव, इसका मतलब उसका रिडक्शन पोटेंशियल निगेटिव, और इस दोनों का एक ही मतलब होता है कि उसका टेंडेंसी हमेशा इलेक्ट्रॉन देने का होगा। किसी का रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव या ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निगेटिव, दोनों का एक ही मतलब होता है और दोनों का मतलब है उस, उसका टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन लेने का है। क्या क्लियर हुआ ये चीज़? अब हम यदि कॉपर और जिंक के इलेक्ट्रोड की तुलना करें तो एक का हम ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ले लें और एक का रिडक्शन पोटेंशियल ले लें तो तुलना सही तरह से नहीं हो पाएगा। हम क्या करते हैं, दोनों के रिडक्शन पोटेंशियल को मानते हैं। इसका रिडक्शन पोटेंशियल 0.76 वोल्ट है और इसका रिडक्शन पोटेंशियल प्लस 0.34 वोल्ट है। तो एक्चुअल में यदि इसका रिडक्शन पोटेंशियल निगेटिव है तो हम अपने आप सोच लेंगे कि इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पॉजिटिव होगा, और इसका रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव है तो हम खुद ब खुद सोच लेंगे कि इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निगेटिव होगा। अभी के बाद हम ऑक्सीकरण विभव पर चर्चा नहीं करेंगे। हम जब भी किसी इलेक्ट्रोड के विभव की चर्चा करेंगे तो हम सिर्फ और सिर्फ आपको चर्चा करेंगे किस चीज़ का, अवकरण विभव का। हम कहेंगे कि इसका अवकरण विभव निगेटिव है, इसका अवकरण विभव पॉजिटिव है, या फिर हम वो मान दे दिया करेंगे जो इसका प्रॉपर वैल्यू होता है।
तो साइंस क्या करता है, केमिस्ट्री क्या करता है, जितना भी इलेक्ट्रोड है ना, सबके अवकरण विभव का मान आपको देगा, ऑक्सीकरण विभव का मान आपको नहीं देगा, क्योंकि वो जानता है कि हम आपको समझा दिए हैं कि उसका ऑक्सीकरण विभव आप कैसे निकालेंगे। बात समझ में आ रही है? और ऐसा करने पर केमिस्ट्री पढ़ना थोड़ा आसान हो जाता है, नहीं तो कभी ऑक्सीकरण विभव कभी अवकरण विभव आदमी उसमें उलझ के रह जाता है। इसीलिए सब इलेक्ट्रोड को हम एक ही विभव पर मेजर करते हैं और सब विभव को हम क्या मान लेते हैं, अवकरण विभव। अब सिर्फ मान पर जाएंगे, वो पॉजिटिव है निगेटिव है, उस हिसाब से पता चलता रहेगा कि उसका प्रॉपर्टी क्या है। अब आप एक फाइनल जवाब दे दीजिए कि यदि किसी का अवकरण विभव पॉजिटिव है तो उसका टेंडेंसी कैसा है, इलेक्ट्रॉन लेने का या देने का? इलेक्ट्रॉन लेने का। अवकरण विभव रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव है, मतलब उसका टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन लेने का है। और यदि किसी इलेक्ट्रोड का अवकरण विभव रिडक्शन पोटेंशियल यदि निगेटिव हो तब इसका क्या मतलब है? तब उसका इसका मतलब हुआ कि उसका टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन देने का होगा। दूसरी शब्दों में, यदि किसी इलेक्ट्रोड का रिडक्शन पोटेंशियल पॉजिटिव है, निश्चित है कि उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निगेटिव होगा। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल निगेटिव होगा यानी वो इलेक्ट्रॉन देगा नहीं बल्कि इलेक्ट्रॉन लेगा। और यदि किसी इलेक्ट्रोड का अवकरण विभव पॉजिटिव है, सॉरी अवकरण विभव निगेटिव है, तो निश्चित है कि उसका ऑक्सीकरण विभव पॉजिटिव होगा और वह हमेशा इलेक्ट्रॉन देगा। तो दिमाग में सेट हो गया ये बात। ऑक्सीकरण विभव का पॉजिटिव होना या अवकरण विभव का निगेटिव होना एक बात है जो इलेक्ट्रॉन देने को इंडिकेट करता है। अवकरण विभव का पॉजिटिव होना या ऑक्सीकरण विभव का निगेटिव होना एक ही बात को इंडिकेट करता है, और यह इंडिकेट करता है कि उसका टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन लेने का है। आई बात समझ में? अभी क्लियर है ये चीज़? तो हम लोग ज़्यादा ऑक्सीकरण विभव का चर्चा नहीं करेंगे, हम लोग हमेशा चर्चा करेंगे किसका, अवकरण विभव का। नीचे एरो दीजिए और लिखिए ये बात। अब लिखेंगे, रसायन शास्त्र में, रसायन शास्त्र में सभी इलेक्ट्रोड के, रसायन शास्त्र में सभी इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड विभव को, इलेक्ट्रोड विभव को अवकरण विभव माना जाता है। सभी इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड विभव को अवकरण विभव माना जाता है। सुनिएगा अब, अब किसी का ऑक्सीकरण होगा, मान लीजिए कहीं ऑक्सीकरण हो रहा है, उसको भी ये क्या मान के चलेगा? अवकरण विभव। खाली काम, काम क्या करेगा पता है? उसका ऑक्सीकरण विभव पॉजिटिव होगा तो इसको अवकरण विभव के रूप में लिखेगा, खाली साइन को क्या कर देगा? चेंज कर देगा, वो प्लस से माइनस कर देगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? अब एक इंपॉर्टेंट टर्म सुनना ध्यान से। ये जिंक इलेक्ट्रोड है और हम चाहते हैं कि इस अर्ध सेल का हमको विभव पता, पता चले कि इसका विभव कितना है और कैसा है, इलेक्ट्रॉन देने वाला, इलेक्ट्रॉन देने वाला या फिर इलेक्ट्रॉन लेने वाला। हम पहले बता चुके हैं जिंक हमेशा इलेक्ट्रॉन देता है, तो आपको ये बात थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि जिंक देता है इलेक्ट्रॉन। तो मेरे दिमाग में ये आ रहा है ना कि हम ये पता करें कि कितना, कितना देने का टेंडेंसी है। जैसे हमको, हम जैसे मान लो कि हम पढ़ाना चाहते हैं, खूब पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन तुम्हारे दिमाग में आएगा ना कि कितना, ये बात कैसे पता चलेगा कि हम कितना पढ़ाना चाहते हैं? ये तब ना पता चलेगा जब तुम सामने बैठोगे और पढ़ोगे। कोई क्लास में है भी नहीं और हम तो पढ़ा तब तो पाएंगे नहीं। तो हमारे कहने का ये मतलब है कि ये इलेक्ट्रॉन देना चाहता है, कितनी टेंडेंसी है इसकी इलेक्ट्रॉन देने की, ये बात पता चलेगा इसके विभव से। इसका ऑक्सीकरण विभव जितना ज़्यादा होगा या इसका अवकरण विभव जितना कम होगा, इसकी टेंडेंसी उतनी ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देने की होगी। क्या मेरी, मेरी बात आप समझ पा रहे हैं? इसका ऑक्सीकरण विभव जितना ज़्यादा होगा या अवकरण विभव जितना कम होगा, क्योंकि ऑक्सीकरण विभव जितना ज़्यादा होगा प्लस वैल्यू, माइनस करेंगे तो वो वैल्यू उतना ही कम हो जाएगा। तो इसका ऑक्सीकरण विभव जितना ज़्यादा होगा इसका इलेक्ट्रॉन देने का टेंडेंसी उतना ही अधिक होगा, या यूं कहें कि इसका अवकरण विभव जितना कम होगा इसके इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी उतनी ही अधिक होगी। तो सवाल पैदा होता है कि जब तक हम वायर से इसको कनेक्ट करेंगे नहीं सामने इलेक्ट्रोड से, तब तक तो ये हमको पता ही नहीं चलेगा कि इसका विभव कितना है। इसका ये मतलब हुआ कि एक अधूरा सेल का, यानी एक अर्ध सेल का विभव तुम कभी भी ज्ञात नहीं कर सकते हो। इसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा? इसके लिए एक, इसके लिए कोई भी एक इलेक्ट्रोड तुमको यहाँ पर जोड़ना पड़ेगा, तब जाके पता चलेगा कि उसका विभव कितना है। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि किसी भी अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड विभव का मापन किसी दूसरे अर्ध सेल के मदद से ही संभव है, अकेले अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड विभव को मापना संभव नहीं है। क्या कोई दिक्कत है इसमें? नीचे एरो दीजिए और लिखिए।
हम आपको पिछले क्लास में बोले थे कि अगला दो तीन लेक्चर जो है बहुत सेंसिटिव है, और ये सब बात यदि आप समझ नहीं पाएंगे, देख जान सुनो, अभी हम इतना बार बात को क्यों रिपीट किए पता है तुमको? ताकि तुमको कन्फ्यूजन ना हो, बात याद हो जाए, दिमाग में सेट हो जाए, नहीं तो इतना बार हम बोलते नहीं। अब ऑक्सीकरण विभव अवकरण विभव बोलेंगे तो लटपटा यदि गया आगे तो हो गया चैप्टर यहीं पर ख़त्म हो गया तुम्हारा, इसीलिए अब लटपटाना मत। ऑक्सीकरण विभव के पॉजिटिव होने का क्या मतलब होता है, ऑक्सीकरण विभव के निगेटिव होने का क्या मतलब होता है, रिडक्शन पोटेंशियल के पॉजिटिव होने का क्या मतलब होता है, रिडक्शन पोटेंशियल के निगेटिव होने का क्या मतलब होता है, इलेक्ट्रॉन लेने देने के टर्म में ये सब बात तुमको पता होना चाहिए। और यदि पता चल गया है तो आगे पढ़िए, नहीं पता चला है तो आगे मत पढ़िए, लेक्चर देखना भी बंद कर दीजिए, क्योंकि अब आपको समझ में आने वाला नहीं है यदि ये बात समझ में अभी तक नहीं आया है तो, क्योंकि हम आगे ज़्यादा चर्चा करने वाले नहीं हैं। लिखिए, किसी अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड विभव की गणना, किसी अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड विभव की गणना किसी दूसरे अर्ध सेल के मदद से ही संभव है। किसी दूसरे अर्ध सेल की मदद से ही संभव है। पैराग्राफ चेंज करके लिखेंगे। अकेले अर्ध सेल का इलेक्ट्रोड विभव, अकेले अर्ध सेल का इलेक्ट्रोड विभव का मापन संभव नहीं है, का मापन संभव नहीं है। सुनिए, अब तीन तरह का ऐसा इलेक्ट्रोड है जिसकी मदद से हम लोग किसी अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड विभव की गणना करते हैं। ठीक है, लिखेंगे नीचे स्टार लगा के। तीन तरह के स्टार लगाइए और लिखिए, तीन तरह के अर्ध सेल तीन तरह के अर्ध सेल की मदद से, तीन तरह के अर्ध सेल की मदद से किसी दूसरे अर्ध सेल, किसी दूसरे अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड विभव की गणना की जाती है, की गणना की जाती है। पहला लिखेंगे मानक Hydrogen electrode, मानक Hydrogen electrode. दूसरा लिखेंगे A G A G C L electrode और तीसरा लिखेंगे कैलोमेल इलेक्ट्रोड। और आप याद कीजिए ये तीनों प्रकार का इलेक्ट्रोड आपको बताया गया है। याद है आपको इलेक्ट्रोड के दूसरा, इलेक्ट्रोड के दूसरा टाइप का ये पहला एग्जाम्पल था metal metal ion insoluble salt electrode, A G A G C L बताए थे, और ये दूसरा एग्जाम्पल था कैलोमेल इलेक्ट्रोड। ये नहीं बताया गया है, ये बताया गया है Hydrogen electrode बताया गया है, लेकिन मानक Hydrogen electrode नहीं बताया गया है। सबसे अच्छी बात क्या है कि आपका पूरा का पूरा सिलेबस मानक Hydrogen electrode पर है। इसकी, इससे और इससे, मतलब इस दोनों अर्ध सेल की मदद से हमको किसी अर्ध सेल का विभव निकालना, ये हमारा सिलेबस नहीं है। हमारा सिलेबस है कि हम मानक Hydrogen electrode की मदद से कैसे किसी दूसरे अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड विभव का मापन करते हैं। तो हम सबसे पहले हेडिंग डालेंगे एक नंबर में मानक Hydrogen electrode. अब आपको ये बात थोड़ा डिटेल में समझना पड़ेगा और ये बे-, बेहद इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सीधे आपसे क्वेश्चन करेगा मानक Hydrogen electrode से आप क्या समझते हैं, what do you mean by S H E, standard hydro, English में लिख लो, Standard Hydrogen electrode, मानक Hydrogen electrode, standard Hydrogen electrode.
अब देखो, एक नया वर्ड आया है मानक, और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? स्टैंडर्ड। अब ये वर्ड लगातार आते ही रहेगा। तो जब ये वर्ड लगातार आते ही रहेगा तो हमारा सबसे पहला काम होगा कि इस वर्ड का मतलब समझ लें कि ये क्या होता है। सुनिएगा ध्यान से। किसी भी इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव दो चार बात पर निर्भर करता है। जैसे इलेक्ट्रोड की प्रकृति कैसी है, इलेक्ट्रॉन देने की है या इलेक्ट्रॉन लेने की है। यदि देने की है तो कितनी देने की है, लेने की है तो कितनी लेने की है। और ये सब बात, इन सभी चीज़ों पर हमारा जोर नहीं चलता है, इस पर हमारा बस नहीं चलता है, क्योंकि ये उसकी प्रकृति है कि वो इलेक्ट्रॉन देना चाहता है। अरे भाई, उसकी टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन देने का होगा, तुम्हारा मजाल है तुम उसे इलेक्ट्रॉन लेवा दोगे, सवाल ही नहीं पैदा होता है। तो इलेक्ट्रोड की अपनी प्रकृति होती है और चूँकि हम इसको बदल नहीं सकते हैं इसीलिए इस पर कोई काम नहीं होगा। और पहला बात यही है, अभी हम लिखेंगे कि किसी भी अर्ध सेल के इलेक्ट्रोड, किसी भी अर्ध सेल का इलेक्ट्रोड विभव निम्न बातों पर निर्भर करता है, जिसमें सबसे पहला बात यही है इलेक्ट्रोड के प्रकृति पर, और प्रकृति को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। दूसरा है, क्या कर रहा है रे, क्या कर रहे हो तुम, लिख रहे हो? बोले ना लिखने के लिए नहीं, जब हम कुछ भी कर रहे हो तो लिखिए कि मतलब आप जब लिखिएगा तो फिर समझिएगा कैसे, दो में से कोई एक काम कीजिए। सुनो, अरे आगे में कैमरा है मान लीजिए, वो रिकॉर्डिंग चल रहा है तो ऐसा थोड़े हमको दिखाई नहीं देगा, हमको सब दिखाई देता है, हमको क्लास से बाहर भी दिखाई देता है। सही कह रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम त्रिकालदर्शी हैं, तुम्हारे बॉडी लैंग्वेज से हमको पता चलता रहता है, तुम्हारे, तुम्हारा एक्टिविटी हल्का सा भी चेंज होता है ना तो हमारी नज़र से छिपता नहीं है। इसीलिए कोई खिस्सा करते हुए रहता है तो नज़र जाता है, बस हम छोड़ देते हैं कि बार बार बोलते नहीं है, टोकते नहीं हैं, लेकिन आपको ये बात समझना चाहिए। सुनिए, तो किसी भी इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव तीन चार बात पर निर्-, चार बात पर निर्भर करता है। सबसे पहला इलेक्ट्रोड की प्रकृति पर। दूसरा, तुम जब इलेक्ट्रोड बनाओगे तो इलेक्ट्रोड में जो आयन हम लोग डालते थे, जैसे यहाँ जिंक का रॉड डाले तो यहाँ पर आयन कौन सा है, तो इसमें उस आयन का सांद्रण क्या है। यदि आयन का सांद्रण ज़्यादा हो या आयन का सांद्रण कम हो तो इससे भी इलेक्ट्रोड विभव पर प्रभाव पड़ता नहीं है, खूब पड़ता है, और बदलने से बदल जाता है इलेक्ट्रोड विभव, और बाद में इसका कैलकुलेशन करना पड़ेगा आपको, ये सब सीखना पड़ेगा कि कैसे। दूसरा, टेम्परेचर पर भी इसका इफेक्ट पड़ता है। इलेक्ट्रोड विभव का इफेक्ट टेम्परेचर, ताप से, ताप से भी ये प्रभावित होता है। और चौथा, यह दाब से भी प्रभावित होता है। अब कैसे प्रभावित होता है ये सब जब हम आगे पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। अभी एक ही बार में सब बात तो दिमाग में जाएगा नहीं, पहले आप लिखिए नीचे रो देके लिखेंगे।
अच्छा सुनो, हम इलेक्ट्रोड बोलें या अर्ध सेल बोले, दोनों एक ही बात है, ठीक है। लिखेंगे किसी अर्ध सेल या इलेक्ट्रोड, किसी अर्ध सेल या इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड विभव का मान, के इलेक्ट्रोड विभव का मान निम्न बातों पर, निम्न बातों पर निर्भर करता है, निम्न बातों पर निर्भर करता है। नंबर एक, इलेक्ट्रोड की प्रकृति पर, इलेक्ट्रोड की प्रकृति पर, आ? नहीं, कोई भी गैस भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, जैसे हाइड्रोजन गैस, ये इलेक्ट्रोड कोई भी हो सकता है, सिर्फ धातु नहीं, कोई भी हो सकता है। हम आगे बात करेंगे इस पर, आप टेंशन में मत आइए। पहला, इलेक्ट्रोड की प्रकृति। और सुनिए, इलेक्ट्रोड की प्रकृति हम बोले तो आप जैसे कह रहे हैं कि धातु पर ही होगा, तो हाइड्रोजन गैस पर निर्भर नहीं करेगा कि हाइड्रोजन गैस टूट के यदि ज़्यादा इलेक्ट्रॉन देने का टेंडेंसी रखेगा, हो सकता है कोई दूसरा उससे ज़्यादा टेंडेंसी रखता हो। वो सिर्फ धातु पर निर्भर नहीं करता है, पूरे इलेक्ट्रोड सिस्टम पर निर्भर करता है, चाहे वो इलेक्ट्रोड धातु का हो या अधातु का हो, मतलब गैस का हो, धातु का हो या कुछ भी हो। इनर्ट रहेगा तब तो कोई बात ही नहीं होगी वहाँ पर, इनर्ट रहेगा तो, तो वहाँ पर कोई पोटेंशियल पैदा ही नहीं होगा, क्योंकि वो रिएक्शन में इन्वॉल्व होगा ही नहीं। ये तो हम पहले ही आपको बता दिए ना कि हमको सिर्फ वैसे इलेक्ट्रोड से मतलब है जो या तो इलेक्ट्रॉन देता हो या फिर इलेक्ट्रॉन लेता हो। हम कल इलेक्ट्रोड विभव जब पढ़ा रहे थे तो बताए थे ना कि तीन संभावना हो सकती है। एक को हमने आपको कहा था कि छोड़ देना है क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन दे, लेने देने की स्थिति में नहीं है, और हमको यहाँ पर ऐसे इलेक्ट्रोड से काम है जो इलेक्ट्रोड जो इलेक्ट्रॉन देता हो और इलेक्ट्रॉन लेता हो। कोई देगा कोई लेगा तब ना इलेक्ट्रॉन का कंटिन्यूअस फ्लो होगा। और लेन देन किया ही नहीं, एकदम बैठा हुआ है आराम से तुम्हारी तरह बिल्कुल न्यूट्रल हो गए, तो कैसे काम चलेगा? आई बात समझ में? दूसरा लिखेंगे, इलेक्ट्रोड में उपस्थित आयन के सांद्रण पर। हम किस आयन की बात कर रहे हैं? हम किस आयन की बात कर रहे हैं? जैसे जिंक इलेक्ट्रोड डाले हैं तो जिंक आयन, हाइड्रोजन गैस डालेंगे तो H plus ion, chlorine gas डालेंगे तो सी एल माइनस आयन, मतलब कॉमन आयन जो चीज़ आप डाले हैं उस आयन की हम बात कर रहे हैं, उस आयन के सांद्रण की बात कर रहे हैं। क्या बोले हम? इलेक्ट्रोड में उपस्थित आयन के सांद्रण पर। तीसरा नंबर लिखेंगे ताप पर, और चौथा नंबर लिखेंगे दाब पर। ताप पर, टेम्परेचर पर और प्रेशर पर।
<laughs> लिख लिया रे। ताप और दाब में अंतर नहीं समझ में आता है क्या? हम तोतराते हैं क्या? ऐसा कुछ लगता है क्या तुमको? इतना फ्रेश तो बोलते हैं। चलो हो गया, लिख लिए ना। अब सुनिएगा ध्यान से। क्या हुआ? हा? क्या लिखा है? हम हम बोले इलेक्ट्रोड में उपस्थित आयन के सांद्रण पर, तीसरा बोले ताप पर, और चौथा बोले दाब पर। हम इसी चीज का ना भी इसी चीज को ना डिस्कस कर रहे थे। सुनो, तो चार चीज पर निर्भर करता है। सुनिए, अब चार चीज में हम किस पर काम कर सकते हैं और किस पर काम नहीं कर सकते हैं, ये जानना आपके लिए बेहद खास है। इलेक्ट्रोड के प्रकृति के साथ हम कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। बचा कितना चीज? तीन चीज। अब इस तीन चीज को सुनो, ध्यान दो। तीन चीज में आया कौन कौन? टेम्परेचर, प्रेशर और आयन का सांद्रण। हम बड़ी ब्रैकेट में H plus लिखे तो इसको पढ़ेंगे concentration of H plus, ion को बड़ी ब्रैकेट के अंदर लिखें इसको पढ़ेंगे आयन का सांद्रण, कंसंट्रेशन ऑफ आयन। क्या ये बात समझ में आ रही है? मान लीजिए इस इलेक्ट्रोड का टेम्परेचर अभी 25 डिग्री सी है, तो इसी को हम और करके दो सौ अंठानवे केल्विन कह सकते हैं। इस, इसमें तो प्रेशर का चर्चा नहीं होगा, क्योंकि प्रेशर का चर्चा जनरली होता है गैस इलेक्ट्रोड के लिए। आपको याद है गैस डालते थे अंदर में, हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड याद है आपको? तो हाइड्रोजन गैस जब आप डालिएगा तो कोई हाई प्रेशर पर डाल सकता है, कोई लो प्रेशर। क्या कर रहे हैं पीछे? नीचे उतरेंगे, बुखार छोड़ाना शुरू कर देंगे अब। तो कोई हाई प्रेशर पर हाइड्रोजन गैस डाल सकता है, कोई लो प्रेशर पर हाइड्रोजन गैस डाल सकता है। तो ऐसी स्थिति में कभी प्रेशर ज़्यादा होगा, प्रेशर कभी कम होगा, कभी प्रेशर ज़्यादा होगा तो हाइड्रोजन ज़्यादा आयन में टूटेगा, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में हाइड्रोजन गैस आएगा। तो प्रेशर पर हम अभी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन मान लीजिए कोई कोई गैस इलेक्ट्रोड जब आएगा तो उसके लिए प्रेशर मान लीजिए कितना एटीएम है, एक एटीएम, जो कि वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है। और H plus ion जैसे अंदर में जेड एन प्लस प्लस है, मान लीजिए इसका सांद्रण जो है ना वन एम है। वन एम का मतलब हुआ वन मोल पर लीटर। मान लीजिए कि हम इस शर्त पर इसको रखकर इसका विभव चेक किए तो हमको कुछ और आया, और यदि हम टेम्परेचर बदल दें तो इसका विभव तुरंत बदल जाएगा। यदि प्रेशर, प्रेशर पर तो बात होगी नहीं, आयन का सांद्रण यदि अंदर में बदल दें तो भी इसका पोटेंशियल बदल जाएगा। तो ऐसी स्थिति में साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, अब ये देखो <clears throat> सुनो ध्यान से, इतने सारे आदमी हैं और मान लीजिए सबको एक ट्रैक पर दौड़ने के लिए दिया जाए, तो ट्रैक, हाँ एक रास्ता दिया जाए और सभी रास्ता बराबर हो, तो पता चल जाएगा कि कौन सबसे तेज़ धावक है। लेकिन यदि मान लीजिए कंडीशन बदल दिया जाए और सबको दौड़ने के लिए कहीं कंकर पत्थर ईंट सब कुछ दे दिया जाए, तो ऐसी स्थिति में कौन आगे गया कौन पीछे गया ये तो बहुत सारा चीज़ पर ना डिपेंड कर जाएगा। तो हमको आपको ऐसा नहीं लगता है कि यदि हमको सबसे तेज़ धावक को चुनना है तो हमको एक जैसा कंडीशन उसको देना पड़ेगा। बिल्कुल उसी प्रकार से यदि ये जिंक ऐसा है और ये पोटेंशियल मान लो दे रहा है 0.76 इस शर्त पर, और हम कॉपर का चेक कर लिए, मान लो शर्त बदल दिए, टेम्परेचर 50 डिग्री सी कर दिए, कॉपर का आयन का सांद्रण 2 एम कर दिए, तो उसका जो, उसका जो पोटेंशियल आया वह पोटेंशियल तो बदले हुए कंडीशन पर ना आया। तो ऐसी स्थिति में हमको क्या पता चल पाएगा कि जिंक के इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी अधिक है या कॉपर के इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी अधिक है या लेने की टेंडेंसी अधिक है। तो हमको क्या करना पड़ता है, यदि हम चाहते हैं कि हम ये ज्ञात करें कि किस इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव ज़्यादा है और किसका इलेक्ट्रोड विभव कम है, तो हमको सबसे पहले इस तीन शर्त को स्थिर करना पड़ेगा जिस पर ये निर्भर करता है, जिस पर इलेक्ट्रोड विभव निर्भर करता है। अब मान लीजिए कॉपर के साथ भी हम, मान लीजिए सिल्वर है, मान लीजिए दूसरा इलेक्ट्रोड हम सिल्वर लेते हैं, सिल्वर के साथ भी हम यही कंडीशन दें, मान लो इसका आया हमको 0.76 वोल्ट और सिल्वर का आ गया मान लो 1.11 वोल्ट, और समान शर्त पर, तब ना हम कहेंगे कि सिल्वर का ज़्यादा हुआ और जिंक का कम हुआ। लेकिन हम शर्त बदल दें तब क्या ये बात कह पाएंगे? तो साइंटिस्ट लोगों ने भी यही किया, अलग अलग इलेक्ट्रोड में किसका पोटेंशियल ज़्यादा होता है किसका पोटेंशियल कम होता है, इस बात को जानने के लिए उन्होंने एक टेबल बनाना शुरू किया। तो टेबल बनाने के दौरान अलग अलग यदि शर्त हम रखेंगे तो फिर टेबल गलत आ जाएगा, तब तो सब अलग अलग शर्त पर ना आ जाएगा। तो सब के लिए एक शर्त फिक्स किया, और वो शर्त यह था कि आपको टेम्परेचर रखना है सबका 25 डिग्री से, प्रेशर रखना है यदि गैसियस इलेक्ट्रोड है तो 1 एटीएम, और आयन का सांद्रण आपको रखना है 1 एम। और इसी को उन्होंने कहा मानक शर्त। इंग्लिश में इसी को हम लोग कहते हैं स्टैंडर्ड कंडीशन। तो अब आप ये बताइए, सुनिएगा ध्यान से, अब आप ये बताइए कि क्या ये विभव सिर्फ इसी कंडीशन में पैदा कर सकता है या दूसरे कंडीशन में भी पैदा कर सकता है? दूसरे कंडीशन में भी पैदा कर सकता है और इस कंडीशन में भी पैदा कर सकता है। अब भी जो इसका विभव है, जैसे ये मान लो कि ऑक्सीकरण हुआ है इसका, तो वहाँ पर ऑक्सीकरण विभव उत्पन्न होगा। तो अभी इसके विभव को हम लोग सिंपल विभव कहते हैं, मतलब ऑक्सीकरण विभव कहते हैं। लेकिन इस शर्त पर यदि इसके विभव को निकालिएगा ना, तो उसी को कहा जाता है मानक ऑक्सीकरण विभव।
पहले था ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, अब इंग्लिश में इसको कहेंगे स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, मानक ऑक्सीकरण विभव। यानी मानक शर्त पर यदि किसी इलेक्ट्रोड के विभव का मेजरमेंट आप करते हैं तो उसमें मानक वर्ड अपने आप लग जाएगा, चाहे वहां पर ऑक्सीकरण हो रहा हो चाहे वहां पर अवकरण लग रहा हो। तो आपसे कोई पूछे कि what is difference between RP and SRP, reduction potential और स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल, किसी भी इलेक्ट्रोड के अवकरण विभव और मानक अवकरण विभव में क्या अंतर है, तो हम कहेंगे कि किसी इलेक्ट्रोड के अवकरण विभव का, अवकरण विभव का मान यदि किसी भी ताप, किसी भी दाब और किसी भी आयन के सांद्रण पर, आयन के किसी भी सांद्रण पर हो तो उसको हम लोग उसका अवकरण विभव कहेंगे। लेकिन यदि उसी इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रोड विभव की गणना मानक शर्त पर हो, यानी 25 डिग्री सी ताप, 1 एटीएम दाब और आयन के 1 एम सांद्रण पर हो, तो तब जो विभव उसका उत्पन्न होगा उसी को हम लोग मानक इलेक्ट्रोड विभव या मानक ऑक्सीकरण विभव कहेंगे। अब बात समझ में आ रहा है? अभी आप क्या हेडिंग क्या लिखे हैं? कुछ हेडिंग नहीं लिखे हैं? अरे हेडिंग लिखा था ना मानक Hydrogen electrode, इसी को पढ़ने के लिए ये चार गोल लाइन आ गया। नीचे एरो दिए और लिखिए। अच्छा, हम जो कल बोले थे कि ये टॉपिक थोड़ा सेंसिटिव है, तुमको नहीं लग रहा है कि ये सेंसिटिव है? हल्का भी तुम्हारा ध्यान भट-, भटका ना तो एगो दिखता होगा, गाड़ी चलता होगा तो उसमें दिल लिखा हुआ रहता है, लटकले बेटा तो गेले बेटा। ये 2-3 क्लास कल वाला, आज वाला और अगला एक क्लास तो गड़बड़ाया तो तुमको कोई नहीं बचा सकता है इस चैप्टर में। मतलब बेटा लटक गया, समझ गया तो गया, वो एकदम चरितार्थ हो जाता है यहाँ पर इस 3 क्लास में। सो बी केयरफुल। लिखिए नीचे रो देखिए, लिखेंगे इलेक्ट्रोड विभव के मान की गणना, इलेक्ट्रोड विभव के मान की गणना किसी भी ताप, किसी भी ताप, किसी भी दाब तथा आयन के किसी भी सांद्रण पर की जा सकती है। किसी भी ताप कॉमा किसी भी दाब तथा आयन के किसी भी सांद्रण पर की जा सकती है। ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में जो विभव उत्पन्न होता है, जो विभव उत्पन्न होता है उसे सामान्य इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं, उसे सामान्य इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। परंतु, परंतु जब उसे सामान्य इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं, परंतु जब इलेक्ट्रोड विभव के मान की गणना, परंतु जब इलेक्ट्रोड विभव के मान की गणना मानक शर्त, what do you mean by मानक शर्त, what do you mean by standard condition, where value of temperature is 25, value of pressure is 1 atm and value of concentration of ion is 1 m। क्या लिखे? मानक शर्त, मानक शर्त लिख लिए, ब्रैकेट में लिखिए टी बराबर 25 डिग्री सी और 298 केल्विन, कॉमा देखिए लिख लेना प्रेशर बराबर 1 एटीएम और आयन का सांद्रण, इसको क्या पढ़ेंगे हम लोग? आयन का सांद्रण 1 एम, ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए, पर की जाती है। हम्म? हाँ प्रेशर भी लिखिए ना। अरे अब ये ना गैस इलेक्ट्रोड है, जब आएगा तो वो आ जाएगा। मानक शर्त में ये तीनों चीज़ कंसीडर होता है, जहाँ जो अप्लीकेबल है अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पर गैस की बात, यहाँ पर प्रेशर की बात नहीं होगी, लेकिन जो गैसियस इलेक्ट्रोड होगा वहाँ तो प्रेशर की बात होगी ना। अभी छोड़ देंगे हम। हम क्या बोले किसी भी इलेक्ट्रोड के लिए, हम क्या कोई खास जिंक बोल दिए क्या, या हम सिर्फ हाइड्रोजन बोले क्या? नहीं, वो सब इलेक्ट्रोड पर वैलिड होगा, जहाँ जो अप्लाई होगा उसको कर देना है। की जाती है तब जो विभव उत्पन्न होता है, तब जो विभव उत्पन्न होता है उसे मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं, उसे मानक इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं। ये लिख लो तो जैसे लिखा हुआ है, और इसको भूलना मत, मानक शर्त नोट करके इसको लिखो तो नीचे में नोट करके बड़ा में लिख लो, बाद में भूला तो मुँह में फुला देंगे नीचे उतर के, जिस समय न्यूमेरिकल बनाते वक्त गड़बड़ाया तो। इधर क्या देखता है अपना लिखो नीचे, सब कुछ उतारबे करेगा इतना बढ़िया से समझने के बाद। ऊपर पर भी लिखा हुआ है।
बोलिए, हो गया? अब आप थोड़ा बताइए तो मानक Hydrogen electrode क्या है? यदि आपसे हम परिभाषा पूछें कि आप मानक Hydrogen electrode electrode से क्या समझते हैं, हम कहेंगे जब Hydrogen electrode को 25 डिग्री सी ताप, हाइड्रोजन के 1 एटीएम दाब और H plus का 1 एम सांद्रण पर निर्माण करते हैं, तब उसे हम मानक Hydrogen electrode कहते हैं। हाँ या ना? स्टार लगाइए, लिखिए S.H.E, स्टार लगाइए, लिखिए S.H.E. आप अरे यहाँ पर एक हेडिंग में इसमें बगल में लिख दो तो S.H.E, बहुत बड़ा गड़बड़ी हो गया यहाँ। पीछे हेडिंग लिखा था ना ये Standard Hydrogen electrode, इसी को ये बड़ा पॉपुलर है S.H.E के नाम से, S.H.E। एक काम करो, ये कल लिखाएंगे क्योंकि आज लेट हो रहा है, बाहर में बच्चा सब बहुत ज़्यादा वेट कर रहा है।